मुखेन्दुदलितेषु तमः सुनाथ। निष्पन्न शालिवन शालनि जीवलोके कार्यं कियज् जलधरिर् जलभार नम्रेः। अब हम इसका वर्ड टू वर्ड अर्थ समझते हैं। किन, किन मीन्स क्या प्रयोजन है। शर्वरीषु मीन्स रात्रि में, शशिनाहनी चंद्रमा से दिन में, शशिनाहनी चंद्रमा से दिन में, विवस्वतावा सूर्य से, युष्मन, युष्मन मीन्स आपके, मुखेंदु मीन्स चंद्रमुख, चंद्रमा का मुख, दलितेषु मीन्स नष्ट हो जाने पर, तमहसु, तमहसु मीन्स अंधकार के, नाथ, नाथ मीन्स स्वामी, निष्पन्न, निष्पन्न मीन्स उत्पन्न हुए, शालिवन मीन्स धान्य के खेत, धान का खेत, शालिनी, शालिनी मीन्स शोभित, जीवलोके, जीवलोके मीन्स संसार में, कार्यंग मीन्स काम, किया जलधरे, किया जलधरे को हम संधि विच्छेद करेंगे, कियत, कियत मीन्स कितना और जलधरे मीन्स मेधो से, जलभार, जलभार मीन्स जल के बोझ से, नम्रहे मीन्स झुके हुए। तो ये हमने वर्ड टू वर्ड अर्थ समझा। अब इसका क्या अभिप्राय है, क्या भाव है इसमें मानतुंग महाराज के? हे स्वामी, आपके मुख रूपी चंद्रमा से अंधकार के नष्ट हो जाने पर रात्रि से चंद्रमा से और दिन में सूर्य के प्रकाश का क्या प्रयोजन है? संसार में खेतों में धान्य के परिपक्व हो जाने पर पानी से भरे हुए बादलों का क्या प्रयोजन है? अर्थात कुछ भी नहीं। कि स्वामी, यदि आपका जो मुख है चंद्रमा के सामने कुछ भी नहीं है, सूर्य के सामने कुछ भी नहीं है, उसके अंदर तो अपार प्रकाश है। और जैसे धान्य के जो खेत हैं जब वो पक जाते हैं तो चाहे बारिश हो रही है, बादलों में भरा हुआ है जल, लेकिन उसका कोई प्रयोजन नहीं है। उसी तरह आपका यदि चंद्रमुख है, आपका जो मुख है उसमें इतनी अपार रोशनी है कि सूर्य और चंद्रमा भी उसके आगे फीके हैं। हे भगवान, जब आपके केवल ज्ञान रूपी प्रकाश ने अंतरंग और बहिरंग दोनों प्रकार के अंधकार को दूर कर दिया, तब सूर्य और चंद्रमा की कोई आवश्यकता ही नहीं है। सूर्य केवल दिन में और चंद्रमा सिर्फ रात्रि में ही सीमित प्रकाश करता है, परंतु आपके समोशरण अर्थात विशेष धर्म सभा में आपके केवल ज्ञान रूपी सूर्य का दिन और रात हर समय इतना प्रकाश बहता है कि वहां सूर्य और चंद्रमा की जरूरत ही नहीं पड़ती।
इसी प्रकार जब धान की अर्थात अनाज की फसल पककर कटने के लिए तैयार खड़ी हो, उस समय पानी का बरसना बेकार ही है। आश्चर्य यह है कि यह प्राणियों में कि जब प्राणियों को अंधकार ही समाप्त हो चुका है, तब रात्रि में चंद्रमा और दिन में सूर्य के चमकने से क्या लाभ है। असल में आत्मा के स्वाभाविक प्रकाश की तुलना हम किसी पौद्गालिक प्रकाश यथा दीपक, बिजली, चंद्रमा, सूर्य आदि से नहीं कर सकते। आत्मा के दिव्य प्रकाश के आगे यह सब उपाध्याय नहीं है। यदि आप वस्तु स्वरूप पर विचारें तो विदित होता है कि हम संयोग वियोग के कारण ही दुखी होते आ रहे हैं। यथा स्वरूप के समझने पर श्रद्धावान हो, तद्रूप आचरण हो जाने पर इन दुखों से मुक्ति मिल सकती है। अर्थात हमें अपने अंतरंग का जो प्रकाश है उसको जगाना है। इस काव्य का यही भाव है कि यदि हमने अपने अंतरंग का प्रकाश जगा लिया तो हमें नौकरी क्या, तो हमें संसार की किसी भी तरह की एनर्जी के साथ हम अपना संतुलन बना सकते हैं। हमारी जॉब में प्रमोशन भी होगा और हमें अच्छी से अच्छी क्वालिटी की जॉब भी मिलेगी, जिससे हम पूर्णतः सेटिस्फाइड होंगे अपनी लाइफ में।
तो कैसे हो सकता है सब? जब हम अपने मालिक के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित हो जाएं, उसमें अच्छाइयाँ ढूंढने लगें, उसके गुणों का बखान करने लगें, तो हमारे लिए सभी कार्य सहज और संभव हो जाते हैं। इस काव्य में आचार्य मानतुंग स्वामी अपने आराध्य की भक्ति करते हुए आत्मा के उस शुद्ध उज्जवल गुण को प्रकट कर रहे हैं जो केवल ज्ञान रूपी है। ऐसा नहीं है कि हमें सूर्य और चंद्रमा की आवश्यकता नहीं है, ऐसा नहीं है हमें प्रकाश की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जब अंतरंग का प्रकाश उदित हो जाता है, अंतरंग में केवल की ज्योति जल जाती है, तो दुनिया के सारे प्रकाश फीके पड़ने लग जाते हैं, फीके दिखाई देने लग जाते हैं। और जब मेरे अंतर में प्रकाश प्रकट हो जाता है, आत्मा में केवल की ज्योति जल जाती है, आत्मा में शुद्ध प्रकाश प्रकट होने लग जाता है, तो मैं सभी जीवों को, सभी प्राणियों को समभाव से देखना प्रारंभ कर देता हूँ। तो इस काव्य के माध्यम से मानतुंग स्वामी यही प्रेरणा दे रहे हैं कि सभी जीवों को अच्छी दृष्टि से देखा जाए, सभी को समभाव की दृष्टि से देखा जाए। जब हम ऐसा करते हैं, सभी के प्रति ऐसी भावना रखते हैं, सभी के प्रति मंगल की भावना रखते हैं, अपने आराध्य के प्रति सहज समर्पण रखते हैं, और जिस मालिक के यहाँ, जिस बॉस के यहाँ हम नौकरी आदि करना चाहते हैं, उसके प्रति भी अगर हमारे भाव अच्छे हो जाएं, तो हमें हमारा प्रमोशन दिलाने में कोई भी नहीं रोक सकता। तो ये तो ही Bhaktamar काव्य की बात। और हम क्या कर सकते हैं?
जो नौकरी या जॉब के लिए एस्ट्रोलॉजी में सबसे अच्छी जो बात है उन पर हम चर्चा करते हैं। ज्योतिष के अनुसार कुंडली में दसवां भाव नौकरी के लिए माना गया है और शनि ग्रह को नौकरी देने वाला माना गया है। व्यापार की दृष्टि से देखा जाए तो बुध ग्रह को माना जाता है, लेकिन नौकरी, जॉब और प्रमोशन सिर्फ और सिर्फ सैटर्न और शनि ग्रह ही देते हैं। कुंडली में शनि की दशा को देखना, शनि किस स्थिति में है, शनि कोई पीड़ित तो नहीं हो रहा, शनि पापी ग्रहों से संबंध तो स्थापित नहीं कर रहा, या दसवें भाव का स्वामी पापी ग्रहों से पीड़ित तो नहीं है, पापी ग्रहों से युति तो नहीं बना रखी, पापी ग्रहों से कोई संबंध तो नहीं है, दसवें घर पर किसी पापी ग्रह की दृष्टि तो नहीं पड़ रही। अगर ऐसा है तो हमें उनका शीघ्र उपाय और निदान करा लेना चाहिए उचित ज्योतिषीय परामर्श लेकर। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारे नौकरी के द्वार, सफलता के द्वार, प्रमोशन के द्वार शीघ्र और सहज ही खुल जाते हैं। क्या करना चाहिए हमें? जब भी हम घर से निकलें, जब पहली बार इंटरव्यू के देने जाएं, तो घर से मीठा मुंह करके जाना चाहिए, दही और शक्कर खा के जाना चाहिए। और क्या कर सकते हैं, हमें मांस, मदिरा, मधु, इन तीनों का सेवन कभी भी नहीं करना चाहिए अगर शनि ग्रह को स्ट्रॉन्ग करना है तो। शनि ग्रह स्ट्रॉन्ग जैसे ही होगा, शनि जैसे बलवान होगा, तो हम पाप से बच पाएंगे। हमें पाप क्रिया करने से बचना चाहिए, तभी हमारी जॉब में प्रमोशन हो सकता है। आज भौतिकता की चकाचौंध में आकर हम सारे दुर्व्यसनों को स्वीकार करने लग जाते हैं। शराब, मांस, मदिरा और अन्य अन्य व्यसन हम अपने शरीर में, अपने जीवन में लाने लग जाते हैं। अगर हम इनका त्याग कर दें तो शनि की इतनी कृपा हमारे ऊपर होती है कि हमें तरक्कियों की ऊंचाइयों को छूने में कोई भी नहीं रोक सकता। और क्या कर सकते हैं शनि ग्रह को मजबूत करने के लिए? हम Bhaktamar के आठवें काव्य का पाठ भी करें, उन्नीसवां काव्य तो करना ही है, आठवां काव्य भी साथ में करें और भगवान मुनिसुव्रतनाथ स्वामी की पूजा अर्चना विधान आदि नियमित रूप से करें, जिससे हमारा शनि ग्रह के दुष्प्रभावों को रोका जा सके। वास्तु में क्या किया जा सकता है, विशेष उपाय बताते हैं वास्तु में करने के जॉब के लिए। आप पूर्व दिशा की दीवार पर जमीन से सात फुट ऊपर अष्टधातु पीतल या ब्रास से बना हुआ, कॉपर से बना हुआ सूर्य का फोटो, सूर्य की आकृति का फोटो दीवार पर लगाएं पश्चिम मुख करते हुए, तो निश्चित ही आपको जॉब में प्रमोशन मिलेगा, तरक्की मिलेगी। दूसरा, नॉर्थ ईस्ट जो सबसे अच्छी दिशा मानी जाती है, ईशान कोण, देवताओं की जोन जहाँ मानी जाती है, जो तरक्की की जोन मानी जाती है, उस दिशा में अपने सभी डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स क्या हो सकते हैं, आपकी डिग्रियां, आपके पेपर्स, चाहे वो कॉलेज की डिग्रियां हों, चाहे आपकी हायर एजुकेशन की डिग्रियां हों, अगर आपको जॉब नहीं मिल रही हो तो फ्रेम करके नॉर्थ ईस्ट की वॉल पर उनको लगा सकते हैं या एक फोल्डर बनाकर ईशान नॉर्थ ईस्ट दिशा में उन सभी को वहाँ रख दें। वहाँ से पवित्र ऊर्जाओं से आपका संपर्क स्थापित होगा, पवित्र एनर्जियों से आपका संपर्क स्थापित होगा और आपको अच्छी जॉब और प्रमोशन शीघ्रता से, सहजता से मिल जाएंगे। ऐसा ही नहीं, आपकी तरक्की के द्वार सहज ही खुल जाते हैं, लेकिन जरूरत है हमें उपायों को श्रद्धापूर्वक करने की। जब हम ज्योतिष के दसवें घर के स्वामी को सही स्थिति में ले आते हैं, उसका उपाय कर लेते हैं, शनि ग्रह को ठीक कर लेते हैं और Bhaktamar के 19वें काव्य का पाठ नियमित रूप से प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त की बेला में मन वचन काय की शुद्धि पूर्वक कम से कम 27 बार श्लोक, 108 बार रिद्धि जाप, 108 बार मंत्र जाप भावपूर्वक श्रद्धापूर्वक यंत्र का अभिषेक करते हुए पढ़ें तो निश्चित ही हमारे लिए एक नए द्वार खुल जाते हैं। वास्तु में नॉर्थ ईस्ट को हमें खाली रखना चाहिए, पवित्र जोन है, पूजा की जोन है, देवताओं की जोन है। इसका हल्का होना, खाली होना, पवित्र होना, साफ सुथरा होना परम आवश्यक है। ईस्ट दिशा, पूरब की दिशा पर हमने सूरज की फ्रेम किया हुआ फोटो लगा सकते हैं और पश्चिम की तरफ उसका मुख होना चाहिए। ये छोटे-छोटे उपाय हम करते हैं तो निश्चित ही हमारे जीवन में सफलता और तरक्की सहज मिल जाती है। एक हमारे बहुत खास मित्र के बच्चे ने 14 दिन इस पाठ का, इस काव्य का पाठ किया और ज्योतिष के उपाय किए। आज एप्पल कंपनी में वो एक लाख डॉलर का पैकेज ले रहा है। 14 दिन में से जाप करने के बाद ही ऐसे हजारों लोगों के जीवन में परिवर्तन इस काव्य के माध्यम से और ज्योतिष वास्तु के छोटे-छोटे उपायों के माध्यम से हो चुके हैं। लेकिन जरूरत है आपकी श्रद्धा और विश्वास की। सभी से आग्रह करना चाहेंगे कि इस काव्य को मन वचन काय से श्रद्धापूर्वक पढ़ें तो निश्चित ही आपके जीवन में आनंद और प्रगति के मार्ग खुल जाएंगे। करना कुछ नहीं, आपको अपनी भक्ति, अपना समर्पण अपने आराध्य के चरणों में दिखाना है। और आप हमारे बहुत सारे कॉल्स आते हैं कि हमें healing सीखना है, Bhaktamar को जानना है, समझना है। महीने में हर महीने हमारे यहाँ रेकी, Bhaktamar और न्यूमेरिक कोर्स के माध्यम से 6 दिन का कोर्स कराया जाता है। आप इस कोर्स को ज्वाइन कर कर अपने जीवन के मास्टर खुद ही बन सकते हैं। इस कोर्स में इतना आसान और सरल भाषा में सिखाया जाता है कि 10 साल के बच्चा भी इस कोर्स को आसानी से ज्वाइन कर सकता है।
रेकी जो जीवन में नव खुशियाँ, नव प्रकाश, नव आनंद पैदा करती है और Bhaktamar जो इस मानव जीवन की सबसे अमूल्य औषधि है, जब दोनों को हम एक साथ यूज करते हैं, उपयोग में लाते हैं, तो हमारा जीवन में खुशियाँ सहजता से प्रकट हो जाती हैं। आप भी जरूर नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर कर, व्हाट्सअप कर कर इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो ये कोर्स गारंटी और विश्वास के साथ कहता हूँ कि कोर्स आपके जीवन में परिवर्तन ला देगा, आपके जीवन में नई खुशियाँ, नया आनंद पैदा कर देगा। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ आप सबका कल्याण हो, मंगल हो। आज इतना ही, कल फिर मिलते हैं इसी समय पारा चैनल पर। तब तक के लिए सादर जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र।
जय जिनेन्द्र।